आइए अब तीसरी विधि, जिसे वज्र गुणन विधि कहते हैं, के बारे में पढ़ते हैं। अंग्रेजी में इसे क्रॉस Multiplication Method भी कहते हैं। अब तक हमने सीखा है कि कैसे रैखिक समीकरण युग्म को प्रतिस्थापन और विलोपन विधि से हल कर सकते हैं। यहाँ हम एक नए बीजगणितीय विधि के बारे में पढ़ेंगे। वज्र गुणन विधि को हम एक उदाहरण से समझते हैं। माना पाँच संतरे और तीन सेब की कीमत पैंतीस रुपये है तथा दो संतरे और चार सेब की कीमत अट्ठाईस रुपये है। तो चलिए यहाँ हम एक संतरे और एक सेब की कीमत निकालते हैं। वीडियो को रोकें और दिए गए प्रश्न को हल करने का प्रयास करें। चलिए तो इसका हल देखते हैं। आपने देखा कि हमें दो समीकरण, समीकरण एक और समीकरण दो मिले और दोनों समीकरण को a one plus x plus b one plus y plus c one बराबर शून्य और a two plus x plus b two y plus c two बराबर शून्य के रूप में लिखने पर हमें समीकरण तीन और चार मिलेगा। यहाँ ए वन बराबर फाइव, बी वन बराबर तीन और सी वन बराबर माइनस पैंतीस है तथा ए टू बराबर टू, बी टू बराबर फोर और सी टू बराबर माइनस ट्वेंटी एट है। तो समीकरण तीन और चार को हल करने पर x बराबर चार, y बराबर पाँच मिला। यहाँ जो तरीका इस्तेमाल किया गया है इसके बारे में हम आपको जल्द ही बताएंगे। इन सबसे हम कह सकते हैं कि एक संतरे की कीमत चार रुपये और एक सेब की कीमत पाँच रुपये है। तो क्या आपने x के मान में कुछ देखा? आप ध्यान देंगे तो पाएंगे कि x का मान समीकरण के गुणक से निकाला जा सकता है। आइए देखते हैं कैसे। यहाँ तीन और चार y का गुणक है तथा पाँच और दो x का गुणक है। इसी प्रकार माइनस पैंतीस और माइनस अट्ठाईस अचर है। यहाँ पर x बराबर b one c two minus b two c one बटे a one b two minus a two b one है और इसी प्रकार y बराबर a two c one minus a one c two बटे a one b two minus a two b one है। हमने देखा कि गुणक की मदद से x और y का मान निकाला जा सकता है। आइए पूरी प्रक्रिया को अपनी कॉपी में लिख लेते हैं कि कैसे समीकरण एक और दो से x और y के मान निकाले जाते हैं। पहला चरण कुछ इस प्रकार है, इसे आप अपनी कॉपी में लिख लें। यह दूसरा चरण है, इसे भी अपनी कॉपी में लिख लें।
यह तीसरा चरण है, इसे भी अपनी कॉपी में लिख लें।